जानते हैं कि स्वर्गदूत दिए जाते हैं हर उस विश्वासी को जो परमेश्वर में विश्वास करता है। इसलिए परमेश्वर ने कहा मेरे दूत तेरे आसपास रहेंगे, तेरे पांव में पत्थर से ठेस नहीं लगेगी, क्योंकि ये परमेश्वर का वचन है कि हर वो विश्वासी जो परमेश्वर में विश्वास करता है उसको दूत दिए जाते हैं। बाइबल कहती है जब वाइज मैन ज्योतिषी जब जा रहे थे, जो परमेश्वर को जानते नहीं थे लेकिन परमेश्वर का तारा देखा था उन्होंने, लेकिन जैसे वो हेरोदेस के घर में गए वो तारा गायब हो गया था। गलत आदतें, गलत जगहों पे जाना या बाइबल ना पढ़ना और परमेश्वर से दूर रहना परमेश्वर के स्टार को, उसकी ज्योति को, उसके दूतों को आपकी जिंदगी से अलग रखता है। तो फिर वो वायदे आपके लिए नहीं है कि परमेश्वर ने जो कहा कि मैं, मैं स्वर्गदूतों को आज्ञा दूंगा वो तेरे पांव को पत्थर से ठेस नहीं लगने देंगे, ऐसा होगा ऐसा होगा। वो उन्हीं के लिए है वचन जिनकी जिंदगी में परमेश्वर के वचन की रोशनी। स्वर्गदूत वहीं काम करते हैं जहां पे पहली बात परमेश्वर के नाम को ग्लोरीफाई किया जाता हो। ये नहीं कि आज मैं दस घंटे प्रेयर करके आया और मैंने प्रेयर की और लोग हील हो गए। ये एक छोटा सा पार्ट है प्रेयर करना और परमेश्वर का चुनाव, बाकी सारा काम परमेश्वर का है। आमीन। स्वर्गदूत वहां ज्यादा काम करते हैं जहां परमेश्वर के नाम को महिमा दी जाए। दूसरा, स्वर्गदूत वहां काम करते हैं जहां पे वचन को इज्जत दी जाए, ऑनर दिया जाए, और जिस घर में परमेश्वर के वचन की रोशनी काम करती हो। अगर आपके घर में परमेश्वर के वचन की रोशनी है, वचन का स्थान है, तो स्वर्गदूत अपने आप काम करेंगे और आप हैरान होंगे जो आपकी लाइफ में हो रहे हैं। आप चर्च आ सकते हैं और ऐसा हो सकता है कि आप बचाए गए व्यक्ति भी ना हो और आप दो साल से चर्च आ रहे हो, दस साल से चर्च आ रहे हो। देखा, अपोलोस उनको यीशु मसीह के बारे में बताता था, लेकिन जब पौलुस वहां पे गया तो उसने कहा कि क्या तुमने पवित्र आत्मा पाया विश्वास करते समय? इसका मतलब यहां पे ऐसे लोग भी हो सकते हैं जो क्रिश्चियन हो, मसीह पे विश्वास करते हो, लेकिन उन्होंने पवित्र आत्मा अभी तक ना पाया हो। तो पौलुस ने कहा फिर तुमने किसका बपतिस्मा लिया? कहते यूहन्ना का। उन्होंने कहा नहीं, यीशु मसीह का बपतिस्मा ले, बाप बेटा पवित्र आत्मा के नाम में, यीशु मसीह के नाम में वो बात एक ही है। और उसके बाद बपतिस्मा लिया उन्होंने, और बाइबल कहती है उस पर हाथ रखे गए और उन्होंने पवित्र आत्मा पाया। बाइबल कहती है अगर आप में परमेश्वर का आत्मा नहीं तो आप उसके जन नहीं। जिस प्रभु यीशु मसीह की आप कहानियां सुनते हो, काम देखते हो, लंगड़े चलते देखते हो, गवाहियां लोगों को देते हुए देखते हो, वो प्रभु यीशु मसीह अगर पवित्र आत्मा को धरती पे ना भेजते तो आज आप जितने काम परमेश्वर के देख रहे हो उनमें से एक भी काम आप ना देख पाते। यहां तक कि प्रभु यीशु मसीह का क्रॉस उठाना भी व्यर्थ है अगर पवित्र आत्मा धरती के ऊपर ना आता तो। आज आप जितने काम धरती पे देख रहे हो पवित्र आत्मा के, वो पवित्र आत्मा बताता है कि प्रभु यीशु मसीह तुम्हारे लिए मारे गए। पवित्र आत्मा आपको यह बता रहे हैं कि उसी के कारण, Holyspirit के कारण आज आप ये जानते हैं कि परमेश्वर आपके लिए मारा गया, गाड़ा गया, क्योंकि बाइबल बताती है कि पवित्र आत्मा आपको निरुत्तर करता है और परमेश्वर के बारे में बताता है और आपके पाप को आप पे जाहिर करता है।
अगर आपके अंदर पवित्र आत्मा के बारे में प्यास नहीं है या आप पवित्र आत्मा पाना नहीं चाहते हो तो आप एक बीमार क्रिश्चियन हो। जिस तरह एक शारीरिक बीमार व्यक्ति जिसको भूख नहीं लगती, वो जिंदा तो रहता है लेकिन कमजोरी फील करते हैं। कभी उसको ये दिक्कत होती, कभी बेड पे लेट जाते हैं क्योंकि उसको भूख नहीं लगती और उसकी वजह से उसकी बॉडी को इम्यूनिटी पावर नहीं है, ताकत नहीं है उसकी बॉडी के अंदर। उसी तरह से अगर आपके अंदर ये ताकत, ये ये प्यास नहीं है पवित्र आत्मा की कि मैं क्रिश्चियन हूं लेकिन Holyspirit मेरे पास नहीं है, गैर भाषा मेरे पास नहीं है, पवित्र आत्मा मेरे पास नहीं है, तो आप भी एक बीमार क्रिश्चियन हैं। आप भी बिना भूख वाले एक बीमार आत्मिक क्रिश्चियन हैं। पौलुस ने कहा क्या तुमने पवित्र आत्मा पाया? कहते हमने तो चर्चा तक नहीं सुनी पवित्र आत्मा होता क्या है। आप जो चर्च में तालियां बजती देखते हो, किसी को सामर्थ उतरी, कोई कोई जोश में आपको जो शारीरिक जोश लगता है वो Holyspirit है आपके अंदर। पर लोगों को लगता है पवित्र आत्मा चर्च में आया और चला गया, जबकि पवित्र आत्मा सदा आपके साथ है। अगर आपने पा लिया तो वो कोई ताकत नहीं है, वो कोई सामर्थ्य नहीं है, वो एक बीइंग है, एक पर्सनैलिटी है जो आपके अंदर रहता है हमेशा। जोर से बोलो हालेलुया।